को हम इंग्लिश टू हिंदी करने जा रहे हैं। ये पोएम है क्लास थ्री का ट्रीज़ लेसन नंबर वन। और देखिए सबसे पहले इसमें हम देख लेंगे how many names of trees can you think of here are few. आप देखेंगे यहाँ पर कि how many names of trees, कितने पेड़ का नाम आप जानते हैं। यहाँ पर कुछ दिए गए हैं और जो भी आप देखेंगे कैपिटल लेटर से लेटर से लिखा हुआ रहेगा। ओक ये पेड़ का नाम है, एस्पेन ये भी पेड़ का नाम है, पॉपुलर, पीच, इसी प्रकार से सिकेमोर, विलो, फर और बीच, ये सब जो है वो पेड़ का नाम है। तो चलिए इसे देख लेते हैं। The oak is called the king of trees, यानी ओक को, ओक एक पेड़ है, ओक को पेड़ों का राजा कहा जाता है। जैसे कि फलों का राजा आम है, मिठाई का राजा जलेबी है, उसी तरह से ठीक इसी प्रकार से पेड़ों का राजा ओक को कहा जाता है। यानी जितने भी पेड़ हैं उनमें से सर्वश्रेष्ठ ओक के पेड़ को माना जाता है। The aspen quiver in the breeze. Aspen में जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि पेड़ का नाम है, ए जो है कैपिटल से लिखा हुआ है, तो आप समझ सकते हैं कि नाम है ये। तो जब समीर हवा चलती है, समीर मतलब मंद, ठंडी हवा, हल्की हवा, जब हल्की हवा चलती है तो एस्पेन के पत्ते धीरे धीरे हिलते हैं, यानी कि झुरझुराते हैं। जब हल्की हवा चलती है, जब ब्रीज, ब्रीज का मतलब होता है हल्की हवा, और की क्वीवर का मतलब होता है झुरझुरी। तो जब हल्की हवा चलती है, जब ठंडी हवा चलती है, जब समीर हवा चलती है, तो एस्पम के पत्ते धीरे धीरे हिलते हैं। The poplar grows up straight and tall. देखिए पॉपुलर एक पौधा है, इसे हम पहाड़ी पीपल भी बोलते हैं, इसे चिनार का भी हम पौधा बोलते हैं, पेड़ सॉरी पेड़ बोलते हैं। तो जो चिनार का पेड़ है वो सीधा और लंबा होता है। स्ट्रेट का मतलब सीधा और टॉल मीन्स लंबा। तो चिनार का जो पेड़ होता है वो सीधा और लंबा जाता है या लंबा होता है। The peach trees spreads along the wall, यानी जो पीच मतलब होता है <clears throat> एक पेड़ का नाम है, पीच का पेड़ यानी आड़ू, उसको बोलते हैं आड़ू। तो आड़ू का जो पेड़ है वो दीवार पर पूरे रूप से फैल गया है। The sycamore, sycamore होता है गुलर का पेड़। The sycamore gives pleasant shade, यानी कि जो गुलर है वो सुखद छाया देता है।
और सबसे ज़्यादा तो बकरियाँ इसे खाती हैं, बड़े चाव से खाती हैं। इनके जो पत्तियों में सबसे ख़ास बात क्या होती है, दूध होता है। दूध होने से क्या होता है कि जो गर्मी पड़ती है, जो धूप पड़ता है और जो वो अर्थ तक आता है, तब तक से धूप को ठंडा कर चुका होता है। तो इसके नीचे बैठने से, पीपल के पेड़ के पत्ते के नीचे से, पेड़ के, पीपल के पेड़ के नीचे बैठने से, बरगद के पेड़ के नीचे बैठने से आपको ठंडी हवा लगती है। क्यों? क्योंकि इनके जो पत्तियों में दूध होता है। तो क्या बोल रहा है, the sycamore gives pleasant shade, यानी कि जो गुलर का जो पेड़ है वो सुखद छाया देता है। The willow droops in watery glade, यानी विलो का पेड़ पानी से भींगकर वन के मैदान में झुक जाता है। देखिए विलो जो है ना, एक प्रकार का बेंत की तरह पतली लचरदार डाली वाली पेड़ होती है और थोड़ी भी वर्षा होती है ना तो पत-, वो पेड़ क्या होता है, झुक जाता है। The fir tree useful timber gives, यानी फर मतलब होता है देवदार, तो जो फर का जो पेड़ है वो उपयोगी लकड़ी देता है, महंगी कीमती लकड़ी देता है। The beech amid the forest lives, यानी जो बीच मतलब होता है गम्हार, गम्हार एक लकड़ी है, एक पेड़ है, वो भी बहुत महंगा बिकता है। गम्हार जंगलों के बीच में फलता फूलता है, यानी घने जंगलों में गम्हार का पेड़ मिलता है। तो यही था, अ, ये, यही थी ये कविता। I hope कि आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।